Welcome to INEXT exam. आज है 11 अप्रैल 2023 और 11 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। होम्योपैथी के संस्थापक और जर्मन चिकित्सक सैमुअल हनीमैन के जन्म जयंती के उपलक्ष्य में इसको मनाया जाता है। सैमुअल हनीमैन ये होम्योपैथी के संस्थापक थे और एक जर्मन चिकित्सक थे। इन्हीं की जन्म जयंती को चिन्हित करने के लिए ये विश्व होम्योपैथी दिवस 10 अप्रैल को मनाया जाता है। अच्छा, अभी 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया और 1 अप्रैल को ही उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस मनाया गया। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। अच्छा, अभी जो विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया है इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है वन हेल्थ वन फैमिली। क्या है? One health one family. तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने विश्व वैक्सीन कांग्रेस 2023 में पुरस्कार जीता है? तो अभी भारत बायोटेक ने विश्व वैक्सीन कांग्रेस 2023 में पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस ये 3 अप्रैल से 6 अप्रैल तक वॉशिंगटन डीसी में आयोजित हुई है और यहीं पे best production process development award Bharat Biotech ने जीता है। अब यहाँ पे दो चीजें याद रखनी है।
Best production process development award ये भारत बायोटेक ने जीता। और वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस ये कहाँ पे हुई? ये वाशिंगटन डीसी में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अभी डेविड वार्नर आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं डेविड वार्नर, ये अभी दिल्ली कैपिटल्स के लिए खेलते हैं और ये आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बने हैं। इनसे पहले विराट कोहली और शिखर धवन 6000 रन बना चुके हैं, लेकिन अब आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी डेविड वार्नर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने अनाथों के कल्याण के लिए विधेयक पारित किया है? तो अभी हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने अनाथ बच्चों के कल्याण के लिए विधेयक पारित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये सबसे बेस्ट विधेयक होगा I think, अनाथ बच्चों के लिए विधेयक। इसमें क्या है? इसमें निराश्रित और अनाथ बच्चों को आश्रय, शिक्षा और चार हजार रुपए पॉकेट मनी दिया जाएगा, जिससे कि जो निराश्रित और अनाथ बच्चे हैं वो पढ़ सकें और अपने जीवन को बेहतर बना सकें। मैंने आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में ये बताया था, सुखाश्रय सहायता कोष ये हिमाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया। इसी सुखाश्रय सहायता कोष से इन निराश्रित और अनाथ बच्चों का जीवन बेहतर बनाया जाएगा। तो अभी हिमाचल प्रदेश विधानसभा में ये अनाथों के कल्याण के लिए विधेयक पारित हुआ है और इस विधेयक का नाम हिमाचल प्रदेश सुखाश्रय विधेयक दिया गया है। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। और हिमाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? शिव प्रताप शुक्ला। कौन है? शिव प्रताप शुक्ला। अच्छा, अभी हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपियन जीआई टैग मिला। ऑर्गेनाइज्ड लिकोरिस यानी कि मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना। न्यायमूर्ति सबीना को हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बनाया गया। हिमाचल प्रदेश ने 25 जनवरी को अपना तिरपनवां स्थापना दिवस मनाया। हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊँचा मतदान केंद्र टसीगंग बना और हिमाचल प्रदेश में देश के प्रथम मतदाता श्याम शरण नेगी ने मतदान किया। इतना आपको हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है और थिर गंगा नेशनल पार्क है। ये हिमाचल प्रदेश के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र बना है? तो उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये पहला जटायु एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र है। ये उत्तर प्रदेश के महाराजगंज में बना है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ, और लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है। और अभी उत्तर प्रदेश के बनारसी पान और लंगड़ा आम को जीआई टैग मिला है। एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी वाराणसी को घोषित किया गया। उत्तर प्रदेश सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर रोड टैक्स और पंजीकरण शुल्क माफ करने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के उप विदेश मंत्री चार दिवसीय भारत की दौरे पर पहुँचे हैं? तो यूक्रेन की उप विदेश मंत्री हैं एमिन जबारोव, ये अभी चार दिवसीय भारत की यात्रा पर पहुँची हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं यूक्रेन की उप विदेश मंत्री एमीन जपारोव, ये अभी चार दिवसीय भारत की यात्रा पर आई हैं। अब यूक्रेन, तो ये है मैप में यूक्रेन। यूक्रेन की कैपिटल क्या है? कीव। यूक्रेन की करेंसी क्या है? यूक्रेनी हर्वेनिया। और यूक्रेन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? वोलोडिमीर जेलेंस्की। अच्छा, रूस यूक्रेन विवाद के बाद ये पहली बार है जब यूक्रेन की उप विदेश मंत्री इंडिया आई हुई है। अच्छा, यूक्रेन के राष्ट्रपति को 2022 लिबर्टी मेडल दिया जाएगा। क्रिप्टो करेंसी रखने के मामले में यूक्रेन टॉप पर रहा है। डिसिडेंट ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2022 यूक्रेन के नागरिकों ने जीता। यूक्रेन के राष्ट्रपति को जॉन एफ केनेडी पुरस्कार मिला है। और यूक्रेन की गणितज्ञ मेरीना वियाजोवस्का ने प्रतिष्ठित फील्ड्स मेडल 2022 जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी टाइगर सेंसस के अनुसार भारत में वर्ष 2022 तक बाघों की आबादी बढ़कर कितनी हो गई है? तो अभी टाइगर सेंसस जारी किया गया और इसके अकॉर्डिंग वर्ष 2022 तक भारत में बाघों की आबादी बढ़कर इकतीस सौ सड़सठ हो गई है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। 2006 में ये 1411 थी, 2018 में ये बढ़कर उनतीस सौ सड़सठ हुई और अब 2022 तक ये बढ़कर इकतीस सौ सड़सठ हो गई है। तो अब भारत में बाघों की आबादी 2022 तक इकतीस सौ सड़सठ हो गई है। आपको पता है अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर्नाटक के बांदीपुर टाइगर रिजर्व हुए। एक्चुअल में हुआ क्या, प्रोजेक्ट टाइगर को अभी 50 साल पूरे हुए हैं। प्रोजेक्ट टाइगर ये कब शुरू हुआ था? 1973 में इंदिरा गांधी ने शुरू किया था। क्यों शुरू किया था? क्योंकि बाघों की आबादी लगातार घट रही थी और बहुत तेजी से घट रही थी, इसीलिए ये प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया। अभी प्रोजेक्ट टाइगर को 50 साल पूरे हुए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कर्नाटक के बांदीपुर टाइगर रिजर्व गए और वहां पे ये टाइगर सेंसस उन्होंने जारी किया है। टाइगर सेंसस में ये आंकड़ा आपको याद कर लेना है, इकतीस सौ सड़सठ। दो हज़ार बाईस तक भारत में टाइगर्स की आबादी इकतीस सौ सड़सठ हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस शुरू किया है? तो अभी मैंने आपको बताया प्रधानमंत्री मोदी कर्नाटक के बांदीपुर टाइगर रिजर्व गए, यहाँ पे इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस शुरू किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का बांदीपुर टाइगर रिजर्व का दौरा है, ये मोस्ट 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 इंपोर्टेंट होने वाला है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। आपने देख तो लिया होगा कि प्रधानमंत्री मोदी ने एक नए जोड़े कपड़े पहने, बिल्कुल टाइगर रिजर्व जैसे कपड़े पहने और फोटो शूट किया। आपने ये सब चीजें देखी होंगी। ये सब चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। होता क्या है, हम वो चीजें देखते हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती, क्योंकि हमें वही अट्रैक्टिव लगती हैं। वो चीजें मोदी जी के लिए इंपॉर्टेंट है। उनको अपनी इमेज बिल्ड करनी है, उनको इलेक्शन लड़ना है, उनको अपनी रीच बढ़ानी है, तो ये उनके लिए इंपॉर्टेंट है। वो अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, क्योंकि वो अपने लिए जो बेहतर हो सकता है वो काम कर रहे हैं। लेकिन आप गलत हो। आपको पता होना चाहिए कि आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, आपको किस चीज पे फोकस करना है। आप कहाँ फोकस कर रहे हो? मोदी जी की ड्रेस पर। मोदी जी एक कैमरा लेके फोटो शूट कर रहे हैं, उस पर फोकस कर रहे हो, उससे आपका क्या भला हो जाएगा? भला तो आपको तब होगा ना आप इन चीजों पे फोकस करोगे। टाइगर सेंसस, टाइगर सेंसस का ये आंकड़ा, प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ, प्रोजेक्ट टाइगर शुरू क्यों हुआ था। अच्छा, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, जैसे इंसानों की गणना होती है, आपको पता है आपके दरवाजे पे एक व्यक्ति आएगा जो गवर्नमेंट की तरफ से अपॉइंट होगा, वो रजिस्टर लेके आएगा, आपके फैमिली मेंबर में से किसी एक से पूरे फैमिली की डिटेल पूछेगा, फिर उस डिटेल को रजिस्टर में भर लेगा। इस तरह से इंसानों की गणना हो जाती है। कभी आपने सोचा टाइगर्स की गणना कैसे होती है? ये क्वेश्चन आया कभी आपके माइंड में? टाइगर्स की जो गणना होती है वो इंसानों की गणना से कई गुना ज्यादा कठिन होती है।
हजारों कैमरे लगाए जाते हैं, उनसे फिर लाखों फोटो शूट किए जाते हैं, लाखों फोटो लिए जाते हैं और वो फोटो अलग-अलग एंगल से लिए जाते हैं। फिर जो करोड़ों फोटो इकट्ठे होते हैं, क्योंकि लाखों फोटो अलग-अलग एंगल में जब लिए जाएँगे तो करोड़ों फोटो हो जाते हैं। फिर उन फोटोज को कलेक्ट करके उनको एनालाइज किया जाता है और उसके बाद ये टाइगर सेंसस पूरा होता है, तब ये आंकड़ा निकल के आता है। ऐसे ही ये आंकड़ा निकल के नहीं आ जाता है। ये चीज़ें आपके माइंड में आनी चाहिए। पहले बांदीपुर टाइगर रिजर्व, ये अब आपको याद हो जाना चाहिए, कर्नाटक में है। मैं आपको हमेशा बताता रहता हूँ, बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरघट्टा, कुद्रेमुखा नेशनल पार्क, ये कर्नाटक में है। ये मैं आपको एक फ्लो में बता देता हूँ, इसी फ्लो में आपको याद हो जाना चाहिए। तो आपको उन चीज़ों पे फोकस करना है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिनसे आपका कैरियर बेहतर बनेगा, जिनसे आपकी लाइफ में इंप्रूवमेंट होगा। आप उन चीज़ों पे फोकस करो, आप गलत चीज़ों पे फोकस मत करो। क्योंकि मोदी जी अपनी जगह सही हैं, क्योंकि वो उन्हीं चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो उनके लिए बेहतर हैं। लेकिन गलत आप हो, आप उन चीज़ों पे फोकस करो जो आपके लिए बेहतर हैं। ये चीज़ आप ध्यान रखना। आज से ये चेंज अपने अंदर लाओ, डेफिनेटली आपको अपनी लाइफ में इंप्रूवमेंट दिखेगा। जब आप अपने लिए बेहतर चीज़ों पे फोकस करने लगोगे ना, तो आपको अपनी लाइफ में इंप्रूवमेंट दिखने लगेगा। तो ये अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस कर्नाटक में प्रधानमंत्री मोदी ने शुरू किया। अब ये है क्या, माइंड में क्लिक करना चाहिए। तो सात प्रमुख बड़ी बिल्लियों की जो प्रजाति हैं, जैसे बाघ है, शेर है, तेंदुआ है, हिम तेंदुआ है, प्यूमा है, जैगुआर है और चीता है, ये सात प्रमुख बड़ी बिल्लियों की प्रजाति हैं। इनके संरक्षण एवं सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने ये अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट अलायंस शुरू किया है। ये भी आप याद कर लीजिए। और कहाँ शुरू किया है? कर्नाटक में शुरू किया है। दो तीन साल बाद जब एग्जाम होगा तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस कब शुरू हुआ था, तब आप बताएँगे 2023 में। कहाँ शुरू हुआ था? कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ शुरू हुआ था? बांदीपुर टाइगर रिजर्व में। क्यों शुरू हुआ था? इन सात प्रजातियों के संरक्षण पर ध्यान केंद्रित करने के लिए। इस तरह चीजों को आप याद करो। अब कर्नाटक तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 आई थी, इसमें कर्नाटक टॉप पर रहा था। कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती है। प्रधानमंत्री मोदी ने कर्नाटक में शिवमोग्गा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। ये जो शिवमोग्गा हवाई अड्डा है ये कर्नाटक में बना है और इसकी विशेषता क्या है? ये कमल के आकार में बनाया गया है।
कर्नाटक सरकार ने अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा की। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। कर्नाटक ने एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया है। अच्छा, कर्नाटक में बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क हैं। मैं आपको हमेशा बताता हूं, कर्नाटक के दो डांस बहुत फेमस हैं। कौन से हैं? यक्षगण और डोलू कुनीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत, बांग्लादेश, जापान कहाँ कनेक्टिविटी बैठक आयोजित करेंगे? तो भारत, बांग्लादेश और जापान ये त्रिपुरा में अभी कनेक्टिविटी बैठक आयोजित करेंगे। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसका उद्देश्य कनेक्टिविटी पहलुओं की खोज करना और क्षेत्र के वाणिज्यिक क्षमता का उपयोग करना है। अब ये त्रिपुरा में आयोजित करेंगे तो ये है मैप में त्रिपुरा। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? अगरतला। त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर कौन है? माणिक शाह। और त्रिपुरा की गवर्नर कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। अभी चुनाव आयोग ने त्रिपुरा में मिशन 929 शुरू किया। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया। त्रिपुरा सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू की। त्रिपुरा सरकार ने मोबाइल पशु चिकित्सा स्वास्थ्य सेवाएँ शुरू करने की घोषणा की। और त्रिपुरा सरकार ने मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना शुरू की। इतना आप त्रिपुरा के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने जम्मू में ट्यूलिप गार्डन का उद्घाटन किया? तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा। इन्होंने अभी जम्मू में ट्यूलिप गार्डन का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब जम्मू कश्मीर, तो ये है मैप में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। अच्छा, अभी एरेटर कम डांसिंग फाउंटेन का उद्घाटन श्रीनगर में किया गया। एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन जम्मू में खुला है। ये मैंने आपको तभी बता दिया था जब ये घोषणा हुई थी, तो अब ये खुल गया है। जम्मू कश्मीर में डोडा में सबसे ऊँचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज लगाया गया। जम्मू की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस श्रीनगर में शुरू हुई और पर्यटन मंत्रालय ने जम्मू में पहली स्नो मैराथन का आयोजन किया। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दाचीगाम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है। अच्छा, जम्मू कश्मीर में डल झील है और बुलर झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ऑरलियंस मास्टर्स 2023 पुरुष एकल खिताब जीता है? तो भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी हैं प्रियांशु रजावत। इन्होंने अभी ऑरलियंस मास्टर्स 2023 पुरुष एकल खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं भारतीय पुरुष एकल बैडमिंटन खिलाड़ी प्रियांशु रजावत। इन्होंने अभी फ्रांस में ऑरलियंस मास्टर्स 2023 पुरुष एकल खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? तो एक भारतीय अमेरिकी हैं सी आर राव, इन्होंने अभी सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और इसे सांख्यिकी का नोबल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सांख्यिकी का नोबल। अच्छा, फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से अभी किरण नादर को सम्मानित किया गया। टेक्सास यूनिवर्सिटी ने नवीन जिंदल को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया। संगीत कलानिधि पुरस्कार से बॉम्बे जयश्री को सम्मानित किया गया। सरस्वती सम्मान 2022 के लिए शिव शंकरी को चुना गया। प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में सर डेविड चिपरफील्ड को चुना गया। आठवें राष्ट्रीय फोटोग्राफी पुरस्कार समारोह में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सिप्रा दास को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारतीय संविधान के डोगरी संस्करण का पहला संस्करण जारी किया है? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे केंद्रीय कानून न्याय और संसदीय कार्य मंत्री हैं किरण रिजिजू। इन्होंने अभी भारतीय संविधान के डोगरी संस्करण का पहला संस्करण जारी किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया? तो अभी अरुणाचल प्रदेश के एक गांव में गृह मंत्री अमित शाह ने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। एक्चुअल में गृह मंत्री अमित शाह अभी दो दिवसीय अरुणाचल के दौरे पर गए और यहीं पे इन्होंने अरुणाचल प्रदेश के अंजॉ जिले के सीमावर्ती गांव किबिथू में वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश की प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? के टी परनायक। अच्छा, अभी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अरुणाचल प्रदेश में सियोल पुल का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री मोदी ने डोनी पोलो एयरपोर्ट का उद्घाटन ईटानगर में किया। अरुणाचल प्रदेश ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशुधन टीकाकरण सेवा शुरू की और अरुणाचल प्रदेश में वालोंग मेले का आयोजन किया गया। इतना आप अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम चाय के कितने साल पूरे होने पर गुवाहाटी चाय नीलामी केंद्र जश्न मनाएगा? तो अभी असम चाय के 200 साल पूरे हुए हैं और इन 200 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में गुवाहाटी चाय नीलामी केंद्र जश्न मनाएगा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और ये जो गुवाहाटी चाय नीलामी केंद्र है ये दुनिया में सबसे व्यस्त चाय व्यापार केंद्रों में से एक है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर, लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में लगातार छठे महीने भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता कौन बना है? तो रूस अभी लगातार छठे महीने भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता बना। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, आज मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछता हूं। ये क्वेश्चन है, जैसे ये जो टॉपिक होते हैं, जैसे प्रधानमंत्री मोदी अभी कर्नाटक के बांदीपुर टाइगर रिजर्व गए, हिमाचल प्रदेश में जो सुखाश्रय सहायता कोष शुरू किया गया उसके थ्रू अब अनाथ और निराश्रित बच्चों की मदद की जाएगी, उनको एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी, उनको रहने के लिए व्यवस्था की जाएगी, उनको इवन पॉकेट मनी भी दी जाएगी। ये जो टॉपिक हैं इनको आप देख लेते हो, सुन लेते हो, न्यूज में भी आप देख लेते हो, लेकिन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो आपसे छूट जाती हैं। तो मेरा आपसे क्वेश्चन है, क्या मुझे इन टॉपिक्स पर स्पेशल वीडियो बनाना चाहिए? अगर आपको लगता है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, इनसे जो क्वेश्चन बनेंगे वो आपको मदद कर सकते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे आज जरूर बताना कि क्या मुझे इन टॉपिक्स पर वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि ऐसे बहुत सारे टॉपिक हैं जो मुझे पता होते हैं कि जो ये स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये क्वेश्चन बन सकते हैं, लेकिन वो क्वेश्चन पर आपका ध्यान नहीं जाता। वो ध्यान कैसे नहीं जाता? क्योंकि जो आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो कभी आपके लिए अट्रैक्टिव नहीं हो सकती। ये नेचर का लॉ है। जो हमारे लिए बेनिफिशियल चीज़ होती है वो हमें कभी अच्छी नहीं लगती। क्यों नहीं लगती? क्योंकि उसमें थोड़ा सा हार्ड वर्क होता है, उनमें हमें दिमाग लगाना पड़ता है। हमें कौन सी चीज़ें अच्छी लगती हैं? जो हमें अट्रैक्ट करें, जिनसे हमें खुशी मिले, जिनको देख के हमें एकदम उत्साह हो, एकदम हम खेल उठें, वो चीज़ें हमें अच्छी लगती हैं। लेकिन वो चीज़ें हमारे लिए अच्छी नहीं होती, वो हमारे करियर के लिए अच्छी नहीं होती, हमारी लाइफ के इम्प्रूवमेंट के लिए अच्छी नहीं होती। हमेशा आप देखना, आप खुद देखना, आपके लिए वही चीज़ बेहतर होगी जो थोड़ा सा आपको कष्ट देगी, जिनमें थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, वो चीज़ आपके लिए बेहतर होगी। आपको एक एग्जाम्पल से समझाऊं, इसी बांदीपुर वाले इंसिडेंट में आप देखो, क्या मोदी के लिए जी के लिए इतना आसान है कि वो वहाँ जाएं टाइगर रिजर्व में, फिर वो फोटो शूट कराएं, फिर वो ड्रेस बदलें? उसमें भी उनको दिक्कत होती होगी ना, लेकिन उनको पता है कि वो चीज़ उनके लिए इंपॉर्टेंट है, उस चीज़ से उनका ग्रोथ होगा। आप देखो, ऐसे ही वो प्रधानमंत्री नहीं बन गए, वो हमेशा अपनी हर चीज़ पे वर्क करते हैं और बहुत भयंकर हार्ड वर्क करते हैं। कोई भी पॉलिटिकल आप एंगल मत बनाओ। अगर आप स्टूडेंट हो, ना इधर इंक्लाइंड हो ना इधर इंक्लाइंड हो, आप हर चीज़ से सीखो। आप जब सीखने लग जाओगे ना तो आपको अपनी लाइफ में इम्प्रूवमेंट दिखेगा और आपकी ग्रोथ आपके आसपास के लोगों से बहुत बेहतर होगी और बहुत तेज़ी से होगी।
तो मुझे ज़रूर बताना ये जो टॉपिक है, इन टॉपिक से जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं आपको बताऊं, उनके बारे में अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं। प्लीज़ इसका आंसर आज मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में फूड कॉन्क्लेव 2023 आयोजित किया जाएगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.